मटर का सीज़न चल रहा है और हम लोग ये रेसिपी ना बनाएँ, ये तो हो ही नहीं सकता है। आज हम बनाएँगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में मशरूम मटर की रेसिपी जो बिल्कुल डिलीशियस होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। इसे बनाने के लिए मैंने गैस पर एक बर्तन में पानी रख दिया है बॉयल होने के लिए। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं मशरूम को अच्छे से मैंने काट कर धो लिया है और इसको इसमें हम डाल देते हैं। इसे हम ब्लंच करना है हमें, बस ज़्यादा नहीं पकाना है, बस ब्लंच करना है। तो ये हमारे मशरूम ब्लंच हो चुके हैं, इनको मैं निकाल लेती हूँ। ये मैंने चार प्याज लिए हुए हैं, इनको हम बारीक चॉप कर लेंगे। आप चॉपर से कर सकते हैं, जिससे है आप उससे चॉप कर सकते हैं। तो मैंने प्याज को अच्छे से चॉप कर लेना, बारीक चॉप करना है। और ये दो टमाटर, इनको भी हम बारीक चॉप कर लेंगे, यानी काट लेंगे। अब मैंने गैस पर रख दी कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया है तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें मैं डालूँगी जीरा और दो साबुत लाल मिर्च। इन्हें हम अच्छे से पका लेना है, हमें जीरा अच्छे से क्रैक हो जाए और लाल मिर्च भी अच्छे से पक जाए, इसको थोड़ा सा चला देना है। और इसमें हम डाल देते हैं जो हमने प्याज को बारीक चॉप करके रखा था ना, वो रख डाल देते हैं। और थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी भाई, इसमें हम कोई चीज़ ग्राइंड करके नहीं डालेंगे, सही से चॉप करके बनाएँगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, यानी गोल्डन होने तक इसको हमें पकाना है। अच्छे से गोल्डन होने तक इसको पकाएँगे कि अच्छे से प्याज हमारे अच्छे से पक जाएँ। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस ऐसे करना है कि थोड़ा सा कच्चापन चला जाए, ट्रांसलूसेंट हो जाए, अच्छे से पक जाए। तो प्याज थोड़ा सा पक रहे हैं तब तक हम कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। मसाला मैंने हाफ टेबल स्पून मैंने हल्दी पाउडर और टू टेबल स्पून में इसमें डाला है लाल मिर्च, नहीं कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। ये सबसे बेस्ट स्टेज होती है जहाँ पर हम सबसे परफेक्ट कलर आता है इस मिर्ची का, तो इसमें हम डाल के इसको अच्छे से पका लेते हैं। तो हमारे प्याज अच्छे से पक गए हैं, मसाले भी पक रहे हैं। इसमें मैं डाल देती हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी मसालों के साथ ही पका लेते हैं। तो सारी चीज़ें अच्छे से पक रही हैं, कलर भी कितना अच्छा लग रहा है और आपको दिख रहा होगा कि ऑयल सेपरेट होने लगा है, कितना यूनिक का कलर, रेड कलर दिख रहा है। अब हम इसमें ऐड करते थे जो हमने टमाटर को बारीक चॉप करके रखा हुआ था, इसको हम अब इसको हम अच्छे से पका लेते हैं। टमाटर का जल्दी से पक जाए और मसाले भी हमारे जले ना। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम में रखेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं करना है कोई काम हमें इसमें। अब इसमें ऐड कर देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, आप जैसे खाते हो उस सबसे आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और नमक को भी अच्छे अच्छे से डाल मिला देंगे। इससे क्या होता है कि टमाटर में जल्दी से पक जाएँगे।
मसालों को अच्छे से पका लेना है, टमाटर, लहसुन, मिर्ची सब अच्छे से पक गए हैं और ये हमारी सब्ज़ी भी ऑयल सेपरेट करने लगी है, आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा ऑयल सेपरेट कर रहा हो, कितना अच्छा कलर आया है। अब इसमें हम ऐड करते हैं जो रेस्टोरेंट वाले यूज़ करते हैं अपनी सब्ज़ी को एक अच्छा सा टेक्सचर देने के लिए, क्रीमी टेक्सचर देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे घर की फ्रेश दही। ये खट्टी दही नहीं है, बिल्कुल फ्रेश दही है, घर की दही है। इसमें हम ऐड करेंगे एक कटोरी दही और तुरंत ही इसमें हम ऐड कर देंगे इंडिकेटर नहीं, मसालों ऐड कर देंगे जैसे हमारी दही फटे ना। अब हम इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। मसालों में मैंने धनिया पाउडर और गरम मसाला ऐड किया हुआ है। एक चम्मच गरम मसाला है और डेढ़ चम्मच मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है। अब इनको दही के साथ बिल्कुल गैस की फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर देंगे और अच्छे से पकाएँगे जिससे कि हमारी दही फटे भी ना और मसाले भी अच्छे से पक जाएँ। तो आपको दिख रहा होगा कि मसाला हमारी सब्जी की कितनी क्रीमी टेक्सचर दिखने लगा है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं हरी मटर और इसको भी मसालों के साथ अच्छे से भूनते। मैंने कहा ना इसमें कि बहुत भूनने का काम ज़्यादा होगा, हाथों का वर्क ज़्यादा है इसमें है, तो इसको भी हम अच्छे से मसालों के साथ पकाएंगे मटर को। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मशरूम को ब्लंच करके रखा हुआ था, इसको भी मसालों के साथ मिक्स करते पकाते हैं जैसे मसाले के साथ ही अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी थोड़ा सा मशरूम भी अच्छे से इसमें भुन जाए। तो सारी चीज़ें अच्छे से पक रही हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक गिलास के करीब गर्म पानी। ठंडा पानी मत यूज़ करिए, गर्म पानी यूज़ करिएगा तो ज़्यादा सही रहेगा। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं पानी को, जिससे कि अच्छे से, अगर आप सूखा पसंद करते हैं तो आप पानी नहीं ऐड करेंगे, बट ये बाद में थोड़ा सा ठीक हो जाएगी ऑलरेडी। तो मैंने इसमें एक गिलास पानी ऐड किया हुआ है। इसको हम करीब पाँच दस, पाँच से छः मिनट के लिए कवर कर देंगे। और पाँच छः मिनट बाद मैंने इसको ओपन किया है तो देखिए अब इसमें हम थोड़ा सा अदरक के लच्छे को कट करके और एक हरी मिर्च को डाला है और हाथों से क्रश करते उसमें डाला मैंने कस, कसूरी मेथी। कसूरी मेथी बहुत सा फ्लेवर देती है, तो इसको भी हम यानी अदरक, मिर्ची और कसूरी मेथी को मिक्स कर देते हैं जिससे ये अच्छे से पक जाए। अब इसको हम करीब दो मिनट के लिए फिर से कवर कर देते हैं। दो मिनट बाद मैंने फिर इसको ओपन किया तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना हमारी सब्जी। अब हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ बताएंगे जो बहुत ही आप इस सब्जी को बिल्कुल डिलीशियस टेस्ट देगा। तो इसमें हम ऐड करेंगे घर की फ्रेश मलाई। आप चाहें तो क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने घर की फ्रेश मलाई यूज़ की है। इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप ज़रूर इसको यूज़ कीजिए। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं इसमें, तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। तो ये बहुत ही क्रीमी टेक्सचर देता है हमारी मशरूम की सब्जी को। तो मलाई अच्छे से मिक्स हो चुकी है। इसको हम फिर से करीब दो मिनट के लिए कवर कर देंगे, ज़्यादा देर कवर नहीं करना, बस दो मिनट के लिए कवर करना है। और दो मिनट में इसको फिर से ओपन करेंगे तो देखिए लग रही है डिलीशियस मशरूम की सब्जी। ये सब्जी बनकर मोस्टली तैयार हो गई है। इसको बाद मिक्स कर देते हैं तो देखिए ना बहुत ठीक है ना बहुत ज़्यादा करी, कितनी अच्छी लग रही है ना। तो अगर आपको ऐसी करीब पसंद है, ज़्यादा पानी मत यूज़ करिएगा। ये करीब तीन चार लोगों के लिए बहुत सफिशिएंट सब्जी है। तो सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसको हरी धनिया से गार्निश कर देते हैं। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और इसको ज़रूर इंजॉय करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.